धनुष के डायरेक्टेड फिल्म रयान का ट्रेलर 16 जुलाई को रिलीज किया गया है। फिल्म में उनके अलावा संदीप किशन, कालिदास जयराम, वरलक्ष्मी शरद कुमार और प्रकाश राज जैसे किरदार मुख्य भूमिकाओं में हैं। पहले ये फिल्म जून में रिलीज होनी थी, लेकिन अब ये फिल्म 26 जुलाई 2024 को ही सिनेमाघरों में रिलीज होगी। ट्रेलर की शुरुआत धनुष के शरीर पर लगे खून को धोते हुए एक शॉट से होती है, फिर कालिदास और संदीप के किरदारों को गुस्से में दिखाया जाता है। क्राइम थ्रिलर जॉनर की इस फिल्म में धनुष के किरदार को कई लोगों पर हमला करते हुए भी दिखाया गया है। ऐसा लगता है कि बदला लेने की प्यास में कालिदास और संदीप भी उनके साथ हैं। हालांकि आखिरी सीन में वह पूरी तरह से अलग दिखाई देते हैं। जब वह एक पुलिसकर्मी से बात करते हैं तो वह काफ़ी शांत नजर आते हैं। साल 2017 की फिल्म पापांडी के बाद रयान धनुष की दूसरी निर्देशित फिल्म है। वह बतौर अभिनेता यह उनकी पचासवीं फिल्म है। फरवरी में उनके भाई सेल्वा राघवन ने इस बात से इनकार किए हैं कि उन्होंने रयान लिखी है। उन्होंने खुलासा किए हैं कि वह इस प्रोजेक्ट में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। फिल्म के फर्स्ट लुक में धनुष, संदीप और कालिदास एक फूड ट्रैक के पास खड़े होकर कैमरे में गौर से देख रहे थे। हालांकि अभी तक फिल्म की कहानी के बारे में ज़्यादा कुछ मालूम नहीं हुआ है। अगर धनुष की आखिरी फिल्म की बात करें तो साल 2024 में ही कैप्टन मिलर रिलीज हुई थी, जिसने बॉक्स ऑफिस पर अच्छी खासी कमाई की थी। ये फिल्म आज़ादी से पहले के समय में बसी एक एक्शन एडवेंचर ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को अरुण माथेश्वरन ने डायरेक्ट किए थे। तो आप लोग comment करके बताइए कि आप लोग रयान मूवी के ट्रेलर को देखे या फिर नहीं देखे, और अगर देखे तो आप लोगों को रयान मूवी का ट्रेलर कैसा लगा। और आप लोग ये भी comment करके बताइएगा कि आप लोग रयान मूवी के लिए कितना ज़्यादा एक्साइटेड हैं।
तो चलिए अब हम आप लोगों से विदा लेना चाहते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दीजिएगा और हमसे जुड़े रहने के लिए इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।